अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आप सबको वेलकम करूँगी जो आज इस वक्त हमारे इस फेसबुक live session को अटेंड कर रहे हैं। मेरा नाम Naureen Amin है, मैं नर्स मैनेजर हूँ division of nursing services department of paediatrics में, और आप सबको बहुत बहुत हैप्पी चिल्ड्रंस डे की मुबारकी। और हम हर साल चिल्ड्रंस डे के ऊपर एक वीक सेलिब्रेट करते हैं मंथ ऑफ नवंबर में, और उसी तवस्सुत से आज का ये सेशन ऑर्गेनाइज़ किया गया है। इस सेशन का मौजू ये है कि एक बच्चा अपनी पैदाइश से लेकर एडल्टहुड तक मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रता है अपनी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के हवाले से, अपनी ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा के हवाले से। तो हम बहैसियत वालिदैन, बहैसियत हेल्थ केयर वर्कर्स इन डिमांड्स को कैसे समझते हैं और हम किस तरह इन बच्चों की हेल्प कर सकते हैं कि वो इन मुख्तलिफ़ मराहिल से बहुत अच्छे तरीके से गुज़र कर सोसाइटी में एक पुरवकार मकाम हासिल कर सके। तो इस डिस्कशन के लिए हमारे पैनल में आज आग़ा खान हॉस्पिटल के बच्चों के माहिर डॉक्टर्स अवेलेबल हैं और मैं रिक्वेस्ट करूँगी अपने पैनल से कि वो अपना इंट्रोडक्शन कराएं। Doctor Khalil.
Thank you, Naureen. Uh, my name is Dr. Khalil. I am consultant neonatologist in Department of Pediatrics, Aga Khan Hospital.
मेरा नाम Fatima Mir है और मैं एक जनरल प्रैक्टिशनर और पीडियाट्रिक इन्फेक्शस डिजीज़ की एक्सपर्ट हूँ।
अस्सलाम मेरा नाम डॉक्टर दानिश अब्दुल अजीज़ है। मैं भी कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन हूँ। मेरा स्पेशल इंटरेस्ट रेस्पिरेटरी डिजीज़ के अंदर।
बहुत बहुत शुक्रिया। मैं पहला सवाल डॉक्टर खलील आपसे करना चाहूँगी क्योंकि आप हमारे न्यूबॉर्न स्पेशलिस्ट भी हैं कि बच्चों के हवाले से जब एक न्यूबॉर्न एक बच्चे की पैदाइश होती है तो बहुत सारी गाइडेंस हम डिस्कस करते हैं उस बच्चे की जिस्मानी नशोनुमा के हवाले से। आप अगर हमें अपनी कुछ रिकमेंडेशंस, कुछ सजेशंस शेयर कर सके कि जिस्मानी नशोनुमा के साथ साथ एक न्यूबॉर्न की इमोशनल वेलबींग के लिए कौन कौन सी रिक्वायरमेंट्स हैं जिनका वालिदैन को ख्याल रखना ज़रूरी है।
Okay, thank you Naureen for the question. सबसे पहले तो एक चीज़ ये समझ लें कि जैसे आपने बात की कि एक बच्चा न्यू बॉर्न जब पैदा होता है तो उसकी नशो नुमा, सो हम इस कंसेप्ट को इस तरह लेके चलते हैं कि नशो नुमा का आगाज़ उसकी पैदाइश से पहले ही हो चुका होता है और उसके लिए ज़ाहिर है कि सबसे पहले माँ की सेहत अच्छी होगी तो आने वाला नौमौलूद या न्यू बॉर्न भी सेहतमंद होगा। इस दौरान हम सजेस्ट करते हैं कि माँ के जो है बच्चे की पैदाइश से पहले रेगुलर चेकअप्स होने चाहिए ताकि अगर खुदा ना खास्ता माँ को कोई प्रॉब्लम है या आने वाले बच्चे की सेहत से मुतालिक कोई प्रॉब्लम है तो वो पहले ही आइडेंटिफाई हो और उसका हल निकाला जा सके।
दूसरी चीज़ ये होती है कि बेहतर हो कि बच्चे की पैदाइश किसी ऐसे सेटअप या जगह पे हो जहाँ पे कोई ट्रेंड स्टाफ मौजूद हो। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि कोई लाजमी हो कि टर्शरी केयर हॉस्पिटल ही हो, बल्कि कोई भी ऐसा अस्पताल जहाँ पे ट्रेंड स्टाफ मौजूद है। ट्रेंड से मुराद अगर हम न्यूबॉर्न की बात करें तो मेरा मकसद है ऐसे ऐसा स्टाफ जो कि एक बच्चे को पैदा होने के बाद फ़ौरन उसको अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है, जैसे कई बच्चों में हम देखते हैं उनको सांस लेने में मसला आता है तो वो उसकी फौरी देखभाल कर सकें। अच्छा, ये फौरी देखभाल क्यों ज़रूरी है? वो इसलिए कि जो हमारे हिसाब से हम एक लफ्ज़ यूज़ करते हैं गोल्डन मिनट और फिर उसके बाद गोल्डन आवर। गोल्डन मिनट का मकसद ये है कि पैदा होने के बाद बच्चा कितनी देर में रोया, कितनी देर में उसने सांस लिया और उस दौरान अल्लाह ना करे अगर उसको कोई हेल्प की ज़रूरत थी वो उसको फौरी मिल गई या नहीं मिल गई। तो जो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसकी इम्पोर्टेंस इस वजह से है कि अगर एक बच्चा पैदा होने के फ़ौरन बाद सांस ना ले या उसको किसी भी वजह से कोई प्रॉब्लम का शिकार है तो उसके जिस्म में पूरे में ऑक्सीजन सप्लाई, स्पेशली उसके ब्रेन में ऑक्सीजन सप्लाई मुतासर होती है और अगर ये ऑक्सीजन सप्लाई बहुत ज़्यादा देर तक डिस्कन कम रहे तो उसके आने वाले असरात जो हैं पूरी ज़िंदगी पे पड़ सकते हैं। तो दैट्स द रीज़न ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और फिर एक बार अगर ये खैरियत से गुजर जाता है तो पहले एक घंटे में हम कुछ चंद हिदायत देते हैं कि जी क्या क्या ज़रूरी देखभाल की चीज़ें वो होनी चाहिए। तो जब मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि ऐसा अमला ऐसी जगह पे बच्चे की पैदाइश हो जहाँ पे उसके लिए मुनासिब स्टाफ मौजूद हो तो वो ये सब कर सके। फिर एक बार अगर ये सारा यानी शुरू के इब्तदाई चंद घंटे खैरियत से गुजर जाते हैं, फिर हम फीडिंग के ऊपर आते हैं। आ, हमेशा से ये एक सुनते आए हैं कि जी माँ का दूध सबसे बेहतर है और वक्त ने वाकई ये साबित किया है। ऑल्दो यूरोप में और वेस्टर्न कंट्रीज़ में डिफरेंट उन्होंने तजर्बे भी करके देख लिए, लेकिन अल्टीमेटली वो भी अब इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि बच्चे की सेहत के लिए जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ है वो उसकी माँ का दूध है। ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद आपने जो ज़िक्र किया कि उसकी नशो नुमा और बॉन्डिंग, उसमें एक और चीज़ जिस पे ऊपर आजकल हम बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज़ कर रहे हैं, ज़ोर दे रहे हैं, वो कहलाती है कैंगरू केयर या skin to skin care basically. तो उसके नतीजे में देखा गया है कि बच्चे कई पेचीदा अमराज से भी बचे रहते हैं और उनकी बॉन्डिंग में भी इजाफ़ा होता है। माँ के दूध की जैसे मैंने आपको बात की तो ये सिर्फ चंद दिनों की बात नहीं है, बल्कि कोशिश ये करनी चाहिए कि इब्तदाई छः महीने सिर्फ़ और सिर्फ बच्चे को माँ का दूध मिलना चाहिए और उसके बाद हम दूसरी ग़िज़ा उसके साथ स्टार्ट करते हैं। और इस दौरान बच्चे को चंद कह लें कि कॉमन बीमारियाँ जिसके लिए आम तासुर ये है कि जी ये तो होनी है, जैसे पीलिया का सबने सुना हुआ है कि जी पैदाइशी पीलिया ये तो बच्चों को हो ही जाता है, यकीनन बिल्कुल सही है, लेकिन हमें उसमें फ़र्क ये करना है कि किस बच्चे को ये ख़तरे के निशान से ऊपर हो गया है, उस बच्चे को आपको दाखिल करना है और उसका इलाज करना है। तो ये चंद रूटीन की चीज़ें जो मैंने आपसे ज़िक्र की।
आगे इसके अलावा सॉरी प्रीमेच्योरिटी की बात आएगी, लेकिन आई थिंक हम पहले कुछ और डिस्कशन कर लेंगे, फिर हम प्रीमेच्योर बच्चों पे आते हैं।
जी
तो थोड़ा सा नौरीन, मैं कॉमन इन्फेक्शंस जो कि न्यू बॉर्न और जो एक्सटेंडेड न्यू बॉर्न जिसको दो महीने की उम्र तक 659 डेज ओल्ड तक का जो बेबी होता है उसको एड्रेस कर लेते हैं। uh, हम सब पीडियाट्रिशियंस, डॉक्टर खलील जैसे स्पेशलिस्ट, हम लोग new born sepsis, new born sepsis का मतलब है इंतहाई शदीद बीमारी जिसमें बच्चे के खून के अंदर जरासीम हो सकता है, उसको एक बुरा नमोनिया हो सकता है, उसके दिमाग में गर्दन तोड़ बुखार हो सकता है। ये वो तीन चीज़ें हैं जिनसे हम ज़रा घबराते हैं पहले बच्चों में, ये पहले महीने वाले बच्चों में। अगर पहले तीन दिन में बच्चा जो है वो डल है, डल का मतलब है आपने उसको हिलाया जुलाया, आपने उसको उसका डायपर चेंज किया, उस वक्त उसने अपनी टांगें नहीं चलाई, उसने एक्टिविटी शो नहीं की, तो वो उस बच्चे की हरकतों के हिसाब से एक कम कम हरकत है, ये डल है, मोर डल देन यूजुअल, ठीक है, एक्सपेक्टेड। वरना बच्चा दूध के लिए रोता है, बच्चा पिशी करता है, पॉटी करता है और थोड़ी सी हरकत करता है जब आप उसको खोलते हैं। ये वाली एक्टिविटी से कम अगर बच्चा करे तो आपको सोचने लगना चाहिए कि ये बच्चा कुछ ज़्यादा ही सोया हुआ या कुछ ज़्यादा ही डल है। और अगर आपको ये लग रहा है कि ये ये नींद नहीं है, ये नेचुरल नींद नहीं है, ये बच्चा डल है, तो फिर आपको जाकर अपने अपने ट्रस्टेड डॉक्टर को दिखाना चाहिए या आगा खान आकर आगा खान के paediatrics एंड child health में एक स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए। तो ये एक बहुत ही, जैसे डॉक्टर खलील ने एक बहुत अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल किया, डेंजर साइन, ठीक है, ख़तरे की निशानी। छोटे बच्चों के अंदर बीमार होने के ख़तरे की निशानी बहुत ही सटल होती है, आपसे मिस हो सकती है। इसलिए अगर आपको लगे कि बच्चा मोर डल देन यूजुअल है, दूध पीना चाहिए था, दूध नहीं पी रहा, माँ से लैच ऑन नहीं कर रहा, तो आपने बच्चे को लाकर ज़रूर दिखाना है। छोटे बच्चे जब बीमार होते हैं उनको बुखार नहीं, वो ठंडे हो जाते हैं, हाइपोथर्मिक हो जाते हैं, उनमें ज़्यादातर आपको बुखार नहीं मिलता। तो ये वो वाली चीज़ें हैं जिनके लिए आपको शायद बच्चे को लाकर दिखाना चाहिए। Anything, वैक्सीनेशन दानिश?
हाँ, सो हम अगर बात करें बच्चों की, जैसे डॉक्टर खलील ने बताया कि बच्चा अब जैसे जैसे बड़ा होता है तो सिक्स मंथ्स ऑनवर्ड हम उसकी वीनिंग डाइट स्टार्ट करते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट यही होता है कि बच्चे को अब दूध की, सिर्फ दूध नहीं चलेगा, ऊपर की ग़िज़ा भी चलेगी। तो वो खाना क्या स्टार्ट किया जाए या किस उम्र से स्टार्ट किया जाए या उसमें क्या चीज़ दी जाए जिससे बच्चे को एक मुनासिब ग़िज़ा मिले और उसकी ग्रोथ हो सके। आमतौर पर देखा गया कि इस चीज़ में हमारे माशरे में कॉमन मिथ है कि हम बहुत जल्दी भी करते हैं, सम टाइम चार महीने तीन महीने बच्चे को खिला देते हैं और सम टाइम बहुत देर से खिलाते हैं, आठ महीने दस एक साल के बाद स्टार्ट करते हैं। सो कल्चरल वैल्यूज़ के साथ साथ हमें देखना है कि साइंटिफिकली बच्चे की जो खाना पीना है वो कब स्टार्ट करना है। तो अगर हम देखें लिटरेचर को और जो जदीद साइंस की जितनी भी चीज़ें हैं उसके मुनासिबत से बच्चे की छठे महीने से हम इसकी ग़िज़ा को स्टार्ट कर सकते हैं और उसमें हम ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि होम मेड सीरियल डाइट्स, उसके अंदर फिर हम आहिस्ता आहिस्ता कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, यानी कि उसमें थोड़ा बहुत हम गोश्त, दालें और सब चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। और बच्चे की जिस तरह खुराक बढ़ती जाती है उसका दूध भी कम हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता उसकी खुराक बढ़ते बढ़ते हम ये देखते हैं कि बच्चा ज़्यादातर खुराक ले रहा होता है, दूध को हम कर, कम कर रहे होते हैं।
जो असल प्रॉब्लम आता है इस उम्र में वो आता है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, जो हम कॉमनली अपने वार्ड्स में, अपने क्लिनिक्स में देखते हैं कि बच्चा सब कुछ खा रहा है, पेरेंट्स समझते हैं बच्चा खा रहा है, बट हकीकत में वो खा तो रहा होता है बट उसमें आयरन की मिकदार, कैल्शियम की मिकदार और बाकी जो प्रोटीन होता है वो बच्चा नहीं ले पाता। तो इसमें सही रहनुमाई जो है वो डॉक्टर से लेनी चाहिए, ना कि हम अपनी प्रैक्टिसेस को रखें कि जो बच्चा जो घर में प्रैक्टिसेस हैं उन्हीं को हम फॉलो कर रहे हैं। सो खाने में जो सबसे अहम चीज़ है वो आयरन होता है, और आयरन हमारे सब्जियों में, फलों में, गोश्त के अंदर कहीं ना कहीं मौजूद होता है। तो इसकी भी बहुत ज़रूरत, रहनुमाई की ज़रूरत होती है। तो अपने बच्चे को जब बच्चा वीनिंग स्टार्ट करता है उस वक्त ज़रूर ब ज़रूर एक डॉक्टर से मशवरा करें ताकि वो एक डाइट प्लान बना के दें और आगे के लिए आपकी रहनुमाई करें।
Naureen ने एक लफ्ज़ इमोशनल नीड्स का इस्तेमाल किया था न्यू बॉर्न और एक्सटेंडेड न्यू बॉर्न में, और डॉक्टर खलील ने एक लफ्ज़ कैंगरू मदर केयर का इस्तेमाल किया था। ये वो वाली उम्र है जिसमें बच्चा ज़्यादातर 24 आवर्स के अंदर सोया रहता है। वो अपने दूध के लिए उठता है, वो पिशी और पॉटी के लिए उठता है और वो साथ में आ, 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 थोड़ी सी एक्टिविटी करता है। सो कैंगरू मदर केयर एक कॉन्सेप्ट है जिसमें माँ और बच्चे के बीच में या बाप और बच्चे के बीच में स्किन टू स्किन टच होती है। उससे बच्चे को वार्मथ मिलती है, उससे बच्चे को कॉडलिंग, अंग्रेजी का लफ्ज़ है कि आपने बच्चे को कडल किया है, आपने बच्चे को एक मोहब्बत शो की है स्किन टू स्किन टच के साथ। स्टडीज़ ये कहती हैं, और डॉक्टर खलील बेहतर जानते हैं कि uh, इसका बच्चे की इमोशनल वेल बीइंग पे कैंगरू मदर केयर का और उसकी उसकी बेहतर मेच्योरिटी की तरफ जाने और वेल रहकर आगे बढ़ने का उसके साथ एक ताल्लुक है। हम माओ को जनरली कहते हैं कि आप अपने आप को घर के बाकी कामों से थोड़ा सा फ्री रखें बच्चों के पहले ज़िंदगी के पहले तीन महीनों में, ताकि आप बच्चे को मैक्सिमम कडलिंग भी करें, कॉडलिंग भी करें, फीडिंग भी करें और उसके साथ आपकी स्किन टू स्किन टच ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो इस उम्र के अंदर इमोशनल वेल बीइंग में कैंगरू मदर केयर का एक हाथ है और एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग का हाथ है।
तो बहुत बहुत शुक्रिया, हमने आप लोगों ने बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली और बहुत मुकम्मल तरीके से हमें बताया कि एक न्यू बॉर्न बेबी की किस तरीके से जिस्मानी और ज़हनी नशोनुमा को हम बेहतर बना सकते हैं। अब हमारे पास एक सवाल है जो डॉक्टर दानिश मैं आपसे करना चाहूँगी। सवाल ये किया जा रहा है कि इस वक्त मार्केट में बहुत सारे फार्मूला फीड्स अवेलेबल है, जैसे पीडियाश्योर अवेलेबल है, फोर्टिफाइड फार्मूलाज अवेलेबल है, तो क्या हम ये चार साल के बच्चों को ये आ, उनकी ग्रोथ के लिए, फिज़िकल ग्रोथ के लिए ये सेफ़ है, ये सारे ये पाउडर्स जो है वो इनको देना?
सो uh, खुराक के मामले में जहाँ तक बात आती है, हमेशा स्पेशल फार्मूलाज की बात की जाती है और यही एक कॉमन मिथ है कि दूध से बच्चा ग्रो करेगा।
और स्पेशल कोई मैजिक हो जाएगा जब बच्चा दूध पिएगा तो वो एकदम बड़ा हो जाएगा। तो ये तमाम प्रैक्टिसेस हम देते हैं उन बच्चों में जहाँ पे हमें लगता है कि वाकई में उसके लिए कोई सप्लीमेंटल दूध या सप्लीमेंटल फार्मूला इंपॉर्टेंट होता है। हर बच्चे को उसकी ज़रूरत नहीं होती है। और सबसे बेस्ट, जैसे डॉक्टर खलील ने बताया कि फ़र्स्ट टू इयर्स तक तो हम कोशिश करते हैं कि मदर फीड ही सबसे बेस्ट हो बच्चे के लिए, वही मिल जाए और साथ में जो खुराक है हम छः महीने में स्टार्ट करते हैं। मगर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं like for example pre mature बच्चा है या बच्चे के खाने और फीडिंग के इश्यूज़ चल रहे हैं, तो उन सूरत में हम कभी कभी सप्लीमेंटल कुछ ना कुछ फार्मूला हम ऐड कर सकते हैं ताकि बच्चे की ग्रोथ हो जाए। जहाँ तक बात है स्पेशल फार्मूलाइज फार्मूलाज जो हम यूज़ करते हैं, जैसे जिन बच्चों में कैलोरीज़ के इश्यूज़ आते हैं, जो बच्चे कोई किसी बीमारी की वजह से उनके अंदर ग्रोथ नहीं हो रही है या वो बच्चा निगल नहीं सकता या उसके अंदर जो है वो सलाहियत नहीं है खाने को हज़म करने की, तो उनमें कुछ ख़ास फार्मूला हमारे पास अवेलेबल होते हैं जो कि हम बच्चे में स्टार्ट कर सकते हैं। बट अगेन जैसे ही बच्चा वो ठीक हो जाता है और खाने की सलाहियत रखता है तो हम कोशिश करते हैं कि खाने पे दोबारा आ जाएँ, ना कि सिर्फ दूध पे ही वो बच्चा ग्रोथ दें। सो, इस प्रैक्टिसेस को हमारी जो एक इंडस्ट्री है मिल्क फार्मूला इंडस्ट्री, या हम कह सकते हैं कि फार्मास्यूटिकल, वो काफ़ी प्रमोट कर रहे होते हैं कि दूध दें बच्चे को और सप्लीमेंटल स्टार्ट करें। जबकि अगर हम लिटरेचर पढ़ें और जैसे डॉक्टर खलील ने भी बताया कि वेस्टर्न आपकी जितनी रिसर्चेज़ हैं वो यही कहती हैं कि बेस्ट बच्चे के लिए नेचुरल ग़िज़ाई हैं, नेचुरल इसी तरह दूध भी इसी तरह है कि मदर फीड पे रहें बच्चा और कोशिश हो हमारी कि बच्चा फार्मूला ना लें। और स्पेशल सर्कमस्टांसेस हर बच्चे के साथ हो सकते हैं तो उधर हम कहीं ना कहीं फार्मूला ऐड कर सकते हैं।
Thank you doctor Danish. एक क्वेश्चन है जो मैं डॉक्टर फातिमा आपसे करना चाहूँगी। सवाल हमारे पास है कि एक्जिमा को हम किस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं, क्या ये क्यूरेबल है या नहीं है और इसका क्या मैनेजमेंट है?
एक्जिमा स्किन की एलर्जी है और इसकी इसकी क्या चीज़ इंड्यूस कर रही है एक्जिमा को? Generally skin infections, skin allergies के साथ फूड एलर्जीज़ को एसोसिएट किया जाता है। अब पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर मुख्तलिफ़ लैब्स आपको एलर्जन टेस्टिंग ऑफ़र करती हैं, लेकिन हमारी एलर्जन टेस्टिंग बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है। ज़्यादातर बड़े बड़े फूड ग्रुप्स जैसे beef, shrimp, peanut, milk, meat, इस किस्म की कोई चार पांच बड़ी बड़ी हमारे एग हमारे पास फूड ग्रुप्स होते हैं जिनके लिए एलर्जी होती है। अगर आप नोट करें ये पांचों चीज़ें, खैर पांचों चीज़ें तो नहीं, इनमें से मिल्क और बीफ और एग किसी भी ग्रोइंग चाइल्ड के लिए ऑलमोस्ट असेंशियल है उसकी डाइट में होना, क्योंकि ये बहुत अच्छी प्रोटीन और फैट सोर्सेज हैं। इसलिए आ, हम लोग अनलेस के बहुत सवियर एक्जिमा ना हो, डिबिलिटेटिंग एक्जिमा ना हो, जनरली अगर फूड एलर्जन टेस्टिंग पॉजिटिव भी आती है हम ये वाली चीज़ें एक्सक्लूड नहीं करते डाइट से। लेकिन एक्जिमा एक स्किन एलर्जी है, बच्चा on and off itching severe खारिश के साथ प्रेजेंट करता है।
जो पसीने वाली आपकी जगहें होती हैं, फ्लेक्सचरल क्रीजेस जिनको कहते हैं, कोहनी के अंदर की स्किन, कान के पीछे की स्किन, गर्दन की फोल्ड्स, जहाँ पर पसीना जमा होता है, ग्रोइन बच्चे का, ये वो जगहें होती हैं जहाँ पर ये रैशेज निकलते हैं। आपका जनरल प्रैक्टिशनर भी इनको हैंडल कर सकता है और एक डर्मेटोलॉजिस्ट भी हैंडल कर सकता है और आपको हेल्प कर सकता है। बुरे उसके दो ज़बान, उसकी वेल डेज होते हैं एक्जिमा के और फ्लेयर्स होते हैं। तो एक्जिमा जब ज़रा ज़्यादा बढ़ के निकलता है उस वक्त कुछ अरसे के लिए सर्टन क्रीम्स इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, वरना आपको स्किन मॉइस्चराइज रखनी पड़ती है।
Thank you doctor Fatima. Doctor Khalil, आपसे एक सवाल है कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की ट्रीटमेंट के लिए और उसके प्रिवेंशन के लिए हम क्या कर सकते हैं?
जैसे मैंने आपको बताया कि I am basically dealing with newborn, तो मैं वहीं से शुरू करता हूँ कि अगर एक बच्चा है जी उसको हमने शुरू में बात की कि जी माँ के दूध पे रखना है, सो एक नेचुरल टेंडेंसी है कि इस बच्चे को आगे चल के नेचुरली आयरन की थोड़ी कमी हो सकती है। तो उस सूरत में हम ये कर सकते हैं, जो मैंने एक और बात शुरू में कही थी कि अगर माँ की सेहत अच्छी होगी तो ज़ाहिर है आने वाले बच्चे की और बच्चे के पैदा होने के बाद भी ज़ाहिर है कि उसकी सेहत में काफ़ी उसका फ़ायदा होता है। सो जो बच्चे मदर फीड ले रहे होते हैं उनमें हम कुछ अरसे के बाद, तकरीबन तीन से चार हफ्ते के बाद, और रिगार्डलेस के ज़रूरत है या नहीं है, मोस्टली आयरन ऐड करा देते हैं depending on their examination findings. So वहीं से इसको पिक कर लिया जाता है। अच्छा, नेचुरली एक और चीज़ समझने की है वो ये है कि कुदरती तौर पे बच्चों को थोड़ा सा एनीमिया हो जाता है पहले साल के अंदर। अच्छा, जिन लोगों को इस बात का नहीं पता होता वो अननेसेसरी बहुत ज़्यादा आयरन दे देते हैं या खुदा न खास्ता कभी कभी वो उसके अंदर ब्लड ट्रांसफ्यूजन का भी जिक्र करते हैं जो कि ज़रूरी नहीं होता। ठीक है, so depending on certain levels हमने कुछ कट ऑफ्स बनाए होते हैं हर एज के लिहाज से, और उसके हिसाब से हम एडवाइस करते हैं कि जी अभी बच्चे को सिर्फ आयरन सप्लीमेंट की ज़रूरत है या मज़ीद इससे आगे बढ़ के आयरन वो ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत है। और एक बार बच्चा जब दूसरे खानों पे आता है तो नेचुरली उसकी ग़िज़ा में और भी ज़्यादा आयरन ऐड हो जाता है जो कि इसको हेल्प करता है। अगर किसी बच्चे को सपोज़ ये आयरन ड्रॉप्स या ग़िज़ाइयत देने के बावजूद जो है लग रहा है कि खून की कमी हो रही है, फिर हमें उसकी तशख़ीस करनी चाहिए, क्योंकि उसमें मुख्तलिफ़ आलाम मतलब बीमारियाँ हो सकती हैं खून की कमी की, जिनमें थैलेसीमिया एक कॉमन बीमारी है जो कि अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में काफ़ी कॉमन है। ऑल्दो उसके तदारुक के लिए भी कुछ इकदाम किए गए हैं, जैसे टेस्टिंग बिफोर मैरिज, वो एक कानून की शक्ल में नाफिज है यहाँ पर, और बाकी जगहों पे भी शायद इस पर अमल हो। सो एनी how, तो तशख़ीस करके फिर उसका इलाज किया जाता है। Thank you.
शुक्रिया डॉक्टर खलील। डॉक्टर दानिश, आपसे एक मैं सवाल करूँगी कि कुछ मदर्स ने हमें रिक्वेस्ट किया, आप बताइए कि जब बच्चों को पेट में वर्म्स हो जाते हैं तो उसकी क्या ट्रीटमेंट हमें करनी चाहिए?
ठीक है। सो वॉर्म्स यूजुअली बच्चे में स्टार्ट होते हैं जब बच्चा अपनी मुंह में चीज़ें लेके जाता है, स्पेशली जब बच्चों की टीदिंग और इस तरह के मसले आते हैं, तो उसी क्रिटिकल टाइम में यानी कि स्टार्टिंग फ्रॉम सिक्स मंथ जब बच्चा खाना भी खा रहा होता है till age of two years, ये कॉमन है जिसमें वॉर्म इन्फेस्टेशन बच्चे में आ सकती है। सो डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइंस और हमारी लोकल गाइडलाइंस भी ये कहती हैं कि बच्चे को हर छः महीने में हम डीवॉर्म करते हैं, और अगर बच्चा सिम्टोमेटिक है तो फिर तो हम ज़रूर करते हैं उसको डीवॉर्म। सो डीवॉर्म करने का तरीका ये होता है कि बच्चे को ख़ास दवाई होती है जो कि हम रात के वक्त एक दफ़ा पिलाते हैं और उसको हम कोशिश करते हैं कि वो हम फिर छः महीने बाद रिपीट भी करें। और आइडियली अगर हम देखें तो बच्चों में वो दवा जो है वो एक साथ तमाम बच्चों को जो घर में हाउस होल्ड्स हैं उनको भी चाहिए कि एक साथ ही इस्तेमाल करें ताकि वॉर्म इन्फेस्टेशन हम मतलब हंड्रेड परसेंट हम कोशिश करें कि इरेडिकेट हों। और यूज़ करने के बाद कुछ प्रिकॉशंस होती हैं कि बच्चे को नहला दें सुबह उठ के, बच्चे के जो बेड लिनन्स हैं उनको भी साफ़ कर लें ताकि दोबारा री इन्फेस्टेशन के चांसेस कम हो जाएँ। सो, बच्चे की बाकी प्रैक्टिसेस में हाइजीन प्रैक्टिसेस सो इंपॉर्टेंट कि बच्चा अपने हैंड वॉश रखें और बच्चे की जो है वो बाकी जो बेड लिनन्स हैं वो रेगुलर चेंज होती रहें, hand washing before eating and using washroom, so ये भी इंपॉर्टेंट होगा। तो I think the matter is not about कि सिर्फ मेडिसिन हो, इसमें हाइजीनिक प्रैक्टिसेस को भी अच्छा करना पड़ता है। Thank you.
Thank you doctor Danish, आपने बहुत अच्छी तरह हमें ट्रीटमेंट बताया। डॉक्टर फातिमा, आपसे मैं ये सवाल करूँगी कि काफ़ी मदर्स परेशान होती है कि जो टॉडलर एज है, बिकॉज़ इस एज के अंदर बच्चे काफ़ी एक्टिव होते हैं, उनकी एनर्जीज को बहुत चैनलाइज करना पड़ता है। इस एज में बहुत ज़्यादा चैलेंज होता है बच्चों को न्यूट्रिशियस खाना खिलाना। तो आ, क्या आप सजेस्ट करेंगी हमारे पेरेंट्स को कि किस तरीके से बच्चों को मोटिवेट कर सकते हैं कि वो न्यूट्रिशियस खाएं और हेल्दी डाइट पे जाए, बजाय इसके कि वो जंक फूड की तरफ जो है वो जाए?
सो टॉडलर जो एज होती है टू टू फोर, ये स्कूल जाने से पहले का आपका आखिरी पड़ाव है, बच्चा आपके शिकंजे में होता है। एम आपका ये होता है कि आपने बच्चों को आहिस्ता आहिस्ता अपने घर की खुराक के साथ एक्सपोज करना है, फैमिली के साथ बैठ के खाने की थोड़ी सी आदत देनी है। अगर आप एक वर्किंग फैमिली हैं जो एटलीस्ट दिन में एक दफ़ा बैठ के इकट्ठे खाना खाते हैं, आपने बच्चे को एक रिलैक्स्ड एनवायरनमेंट के अंदर आदत डालनी है कि लोग इकट्ठे बैठ के खा रहे हैं, रिलैक्स तरीके से खा रहे हैं, ताकि फोर्स फीडिंग वाली जो हमारी प्रैक्टिस है, हम उस बच्चे को कभी ना कभी फोर्स फीडिंग के बगैर एक रिलैक्स्ड एनवायरनमेंट में खाने के साथ एक्सपोज करवाएं। अब किताबें हमारी ये कहती हैं कि भाई बच्चे को इनिशिएट करने दो, बच्चे को खाने के साथ एक कंफर्टेबल रिलेशनशिप बनाने दो और इसको खाने दो। लेकिन हमारी माएँ बिज़ी होती हैं, उनको और भी काम करने होते हैं और आप बच्चे के साथ हर वक्त भाग नहीं सकते। एम आपका ये है कि अगर ये बच्चा एक वक्त में बैठ के खाने का शौकीन नहीं और एक वक्त में बैठ के ये एक सर्टन अमाउंट पोर्शन साइज बच्चों का नहीं खाता, तो फिर आपने sips and bites through the day रखने हैं।
और आपने कोशिश ये करनी है कि बच्चे के मिजाज की चीज़ें दें, लेकिन इसके अलावा अपने अपनी चीज़ें भी पैलेटेबल और प्ले फॉर्म में उसको आ, उसको प्रोवाइड करने की कोशिश करनी है। ये वो वक्त है जब बच्चा दूध से हट रहा होता है और कम्प्लीटली होम फूड और सॉलिड फूड के ऊपर आ रहा होता है। कुछ बच्चे रेजिस्ट करते हैं इस बात को। टॉडलर जो है उस खुमार में होता है कि मैं चल सकता हूँ, बैठ सकता हूँ, भाग सकता हूँ। उसकी और बहुत एक्टिविटीज़ उसके एजेंडा पे होती हैं और टॉडलर के एजेंडा पे खाना बहुत ज़्यादा नहीं होता। तो इसमें माँ की फिर बड़ाई ये होती है कि उसने कभी कभी टॉडलर की बात सुन के, कभी टॉडलर के ऊपर थोड़ा सा जोर करके उसकी एक certain minimum amount of sips and bites को मेंटेन रखना है और कोशिश करके एडल्ट फूड की तरफ लेकर जाना है और दूध को एज अ स्टैंड बाय रखना है। एक साल की उम्र के बाद आपको वन ग्लास ऑफ मिल्क या उसका इक्विवेलेंट मिल्क प्रोडक्ट्स में चाहिए होता है। दूध इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा नहीं होता after one year of age, लेकिन फिर आपने दूध की प्रोटीन और जो उसकी फ़ैट है उसको आपने रिप्लेस करना है दूसरे खानों के food and protein and fat के साथ। तो yes, it's a toddler age के अंदर फूड इनटेक को ऑप्टिमाइज़ करना, आइडियल करना मुश्किल है। और बच्चे कभी कभार जब ख़ास तौर पे जब बीमार होते हैं, माँ बाप बहुत परेशान होते हैं, ये बीमारी में नहीं खा रहा। सो, मेरा ये ख्याल है वेलनेस के दौरान आपने ज़रा ज़्यादा मेहनत करनी है खाने पीने में और बीमारी में एक्सपेक्ट करना है कि बच्चा कम खाएगा और बीमारी के बाद थोड़ा सा खाने से उतर जाएगा। उसको हमारी ज़बान में फूड एवर्जन कहते हैं। आप खाने से उतर गए हैं, आपने उस दौरान में एक मिनिमम बाइट्स एंड सिप्स कोशिश करनी है मेंटेन करने की और बच्चे के साथ ज़िद नहीं करनी बीमारी के बाद। और फिर जब वो वेल हो जाता है उस वक्त आपने फिर अच्छे खानों के साथ ज़्यादा एक्सपोजर करना है। um, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा टॉडलर अच्छे खाने खाए, जबकि अनहेल्दी खाने घर में बिखरे पड़े हैं और बाकी सारे सिबलिंग्स हर किस्म की जंक खा रहे हैं, लेकिन टॉडलर से हम चाहते हैं कि वो बेहतरीन खाना खाए। तो अनफॉर्चुनेटली जो डिसिप्लिन आप टॉडलर पे डालना चाहते हैं पूरी फैमिली को प्रैक्टिस करना पड़ता है। This is another important self limiting factor in food.
Very true Doctor Fatima, because family का एनवायरनमेंट बहुत इम्पैक्ट करता है आपकी हेल्थ चॉइसेस पे भी। सो uh, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। एक uh, सवाल डॉक्टर खलील न्यूबॉर्न के हवाले से हमारे पास आया है कि जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी क्या होती है और इसकी क्या वजह है, कैसे इसको मैनेज कर सकते हैं?
अच्छा, जो मैंने इब्तदाई अपनी जो बताया था इंट्रोडक्शन में, मैंने कहा था कि कुछ चीज़ें हैं जो कॉमनली हो जाती हैं न्यू बॉर्न में, जिसमें एक जॉन्डिस भी है जिसको कि ज़ाहिर है, या पीलिया जिसको कहा जाता है कि ये तो हर बच्चे को होता है। और उस वक्त भी मैंने कहा था कि हमें फ़र्क ये करना है कि उसके अंदर कोई अंडरलाइंग कॉज तो नहीं है, कोई उसके वजह तो नहीं है। तो जी सिक्स पी डी भी एक ऐसा एंजाइम है जिसकी अगर जिससे में कमी हो तो वो न्यू बॉर्न जॉन्डिस के तौर पे अपने आप को प्रेजेंट कर सकता है, और ना सिर्फ जॉन्डिस बल्कि सीवियर जॉन्डिस के तौर पे प्रेजेंट करता है। अच्छा, इस पे इब्तदाई तौर पे तो इलाज जैसे किसी भी जॉन्डिस के बेबी का होता है, फोटोथेरेपी लाइट्स यानी शुआओं के ज़रिए किया जाता है, और खुदा न खास्ता एक सर्टन लेवल से ज़्यादा जॉन्डिस हो जाए तो उस पर ब्लड एक्सचेंज भी करने की ज़रूरत पड़ती है।
एक बार ये मरहला गुजरता है और बच्चे का जॉन्डिस लेवल ठीक हो जाता है तो जी सिक्स पी डी जो एंजाइम है इसकी रिप्लेसमेंट एज सच नहीं की जा सकती, बल्कि उसमें कुछ हिदायत हम देते हैं। एक ड्रग लिस्ट यूजुअली फैमिलीज़ को दी जाती है कि उन दवाइयों के इस्तेमाल में एहतियात करनी है। लेटर इन लाइफ कुछ खानों से इसका ताल्लुक़ होता है, उनके बारे में बताया जाता है जब बच्चे छः महीने साल का हो जाता है, या फिर ऐसे बच्चे जिनमें जी सिक्स पी डी की कमी हो उनको खुदा न खास्ता कुछ ख़ास किस्म के वायरस से एक्सपोजर हो जाए तो उस सूरत में इनमें अलामात आ सकती हैं। और लेटर ऑन जो अलामात आती हैं उनमें ज़्यादा देखा गया है कि ये बच्चे एनीमिया के साथ हमारे पास प्रेजेंट करते हैं।
Thank you doctor Khalil. Doctor Fatima, आपसे एक सवाल है कि ये जो चिकन पॉक्स हो जाता है बच्चों को, कि तो उसके जो निशानात हैं क्या वो आसानी से झड़ जाते हैं या उनके लिए हमें कोई क्रीम अप्लाई करनी पड़ती है?
सो चिकन पॉक्स जो है एक चाइल्डहुड वायरल इलनेस है, ईपीआई में इसका वैक्सीन नहीं है। इससे बचने के लिए आपको अपनी जेब में से पैसे खर्च करके एक वैक्सीन आपको एक साल की उम्र में और एक एक वैक्सीन आपको बिल्कुल स्कूल जाने से पहले फोर टू फाइव ईयर्स में लगाना पड़ता है। चिकन पॉक्स के आ, हम सब बचपन में हम हम सब पे गुजरा हुआ है जो प्री ईपीआई वाले हैं। चिकन पॉक्स के बारे में फेमस बात यह है कि ये एक स्कार शो लीव करती है। अच्छा, अब ये चिकन पॉक्स का स्कार जो है बाकी जिस्म के ऊपर हम लोग जनरली कहते हैं कि मुंह पे जब निकले कोशिश करें बच्चा उसको खुरच के हटाए ना, क्योंकि उससे स्कार लगेगा। चिकन पॉक्स के स्कार्स जनरली ठीक हो जाते हैं, लेकिन साल लगते हैं उस स्कार को जाने के लिए। जो जो हम लोग जनरली बुरे सर्जिकल स्कार्स के लिए दवाइयाँ शुरू करते हैं जिनको केराटोलिटिक्स कहते हैं, ये हरगिज़ भी रिकमेंडेड नहीं है चिकन पॉक्स के स्कार्स को हटाने के लिए। और घरेलू टोटके मुझे चिकन पॉक्स के लिहाज से कोई बहुत ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन विटामिन ए, जिंक, ये वो चीज़ें हैं जो कि स्किन की इंटेग्रिटी को बेहतर करती हैं और आपकी आपकी एपिथेलियल इंटेग्रिटी को बेहतर करती हैं। So non specific minerals and vitamins आप इस्तेमाल कर सकते हैं। केराटोलिटिक्स जनरली इस्तेमाल नहीं किए जाते चिकन पॉक्स के लिए, लेकिन यस मुंह पे स्कार शो कर थ्रो कर सकते हैं। जनरली चिकन पॉक्स का स्कार लाइफ लॉन्ग नहीं होता, लेकिन it can last for years.
Thank you doctor Fatima. Doctor Danish, आपसे एक सवाल है कि लैक्टोज इंटॉलरेंस के हवाले से कि क्या ये परमानेंट है और इसको हम किस तरह मैनेज कर सकते हैं?
ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। सो लैक्टोज इंटॉलरेंस ज़्यादातर हमारे यहाँ एक कॉमन एक टर्म यूज़ की जाती है और कुछ टेस्ट के ज़रिए ये मालूम किया जाता है कि बच्चे में लैक्टोज इंटॉलरेंस डेवलप हो गई है और उनको कहा जाता है कि दूध चेंज कर दें। It's a very common trend हमारे जिन बच्चों को स्पेशली डायरिया होता है। सो व्हाट इट्स रिकमेंडेड ये है कि अगर बच्चे को मोशन हो रहे हैं और लूज़ मोशन के बाद एक या दो हफ्ते तक बच्चे में एक ट्रांजिएंट यानी कि एक मामूली सा एक फ़ेज़ आता है जिसमें बच्चे की आंतें बच्चे का ग्लूकोज़ जो दूध में मौजूद होता है उसको हज़म नहीं कर पाती।
तो उस फेज़ के अंदर हम कोशिश करते हैं कि बच्चे को दूध थोड़ा कम दें, या अगर दूध पे ही बच्चा है तो लैक्टोज़ फ्री दूध उसको हम स्टार्ट कर दें, ताकि बच्चे का जो आंतें हैं वो वापस नॉर्मल तरीके से ठीक हो जाएँ और फिर नॉर्मल दूध पे हम आ जाएँ। एक जो बीमारी होती है जो प्राइमरी लैक्टोज इंटॉलरेंस है, जो कि एक जिनियाती बीमारी, जेनेटिक डिजीज़ है, जो कि बहुत रेयर डिजीज़ है और उसकी तशख़ीस बचपन में ही हो जाती है। पैदाइशी बच्चे के सिम्टम ऐसे ही कुछ शो होते हैं जिससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इस बच्चे को ये बीमारी हो सकती है। मगर ज़्यादातर हिस्से में बच्चे की जो बीमारी होती है ये, जिसे हम लैक्टोज इंटॉलरेंस कहते हैं, वो हमेशा मोशंस के बाद, लूज़ मोशंस के बाद बच्चे में डेवलप होती है और वो एक से दो हफ्ते में खुद ही ठीक हो जाती है। और ज़्यादातर ऐसा भी होता है कि दूध ना भी चेंज करें तब भी वो खुद ब खुद ठीक हो जाती है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम टेस्ट से ज़्यादा हम ये सोचें कि बच्चे के सिम्टम कब शुरू हुए थे और माहिर डॉक्टर से बात करें, रादर हम उसके दूध हमेशा के लिए चेंज करके उसको पूरे साल लैक्टोज़ फ्री दूध चला रहे हों, तो ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर दानिश। Dr Fatima, आपसे सवाल है कि इस वक्त जो कि वेदर चेंज हो रहा है और काफ़ी बच्चों स्कूल में भी साथ में है कि बहुत बच्चों को इन्फेक्शंस हो रहे हैं, तो क्या प्रिकॉशन पेरेंट्स को इस वक्त लेनी चाहिए और जो वो बच्चों को टीच कर सके ताकि वो इन वेदर रिलेटेड वायरल इन्फेक्शन से बच सके?
सो Naureen, अनफॉर्चुनेटली ये अक्टूबर और नवंबर एटलीस्ट कराची के बच्चों के लिए बहुत ही भयानक साबित हुआ है और ज़्यादातर बच्चे एक विशस सर्कल में हैं। एक वायरल इन्फेक्शन पहले एडिनो वायरस कंजंक्टिवाइटिस की एपिडेमिक हुई कराची के अंदर, जैसे ही वो वेव ख़त्म हुई डेंगी शुरू हुई, जैसे ही डेंगी ख़त्म हुई अब राइनो एंटेरो वायरस और थोड़ा बहुत कम कोविड हमने देखा है और बहुत माइल्ड कोविड हमने देखा है, लेकिन ज़्यादातर राइनो एंटेरो वायरस बच्चे ब्रोंकियोलाइटिस और वायरल नमोनियाज के साथ दाखिल हो रहे हैं। तो कराची का ये वाला सीज़न एक डस्ट वाली हवा वाला सीज़न है, एक खुश्क हवा वाला सीज़न है और इसमें जनरली आपके एयरवे पोल्यूटेंट्स, जो आपकी हवा के पोल्यूटेंट्स हैं वो बच्चों को उकसा रहे हैं। एलर्जिक मैनिफेस्टेशंस पे जो बच्चे एलर्जिक नहीं भी हैं वो भी एलर्जिक बच्चों की तरह बिहेव कर रहे हैं। बच्चों की प्रेजेंटेशन या तो एस्थमा नुमा इलनेस की तरह होती है, उसको हम रिएक्टिव एयरवे डिजीज़ कहते हैं, और वो बेइंतहा खांसी या दौरे वाली खांसी के साथ आते हैं, या फिर वो एक हमें उसको क्रूप कहते हैं, या हम बहुत ही स्लैंग ज़बान में उसको कुत्ता खांसी कहते हैं। बिल्कुल बच्चा आदमियों की तरह आवाज़ निकाल के खांसी करता है। तो ये अपर रेस्पिरेटरी वायरल इन्फेक्शंस के साथ बच्चे आ रहे हैं और लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में उनको पसलियाँ उनकी चल रही हैं और वो नमोनिया के साथ आ रहे हैं। प्रिवेंशन वायरल नमोनियाज की और viral upper respiratory tract infections की अनफॉर्चुनेटली सिर्फ एक वायरल इलनेस है जिसके लिए आपके पास प्रिवेंटिव वैक्सीन है और वो इन्फ्लुएंजा वायरस है। इन्फ्लुएंजा वायरस ईपीआई में अवेलेबल नहीं है, आपको खुद खर्चा करके आपको इन्फ्लुएंजा का एक शॉट एटलीस्ट अक्टूबर या नवंबर में कराची में लगा लेना चाहिए और पूरे पाकिस्तान में भी। दूसरे वायरल इन्फेक्शंस जैसे आपने चिकन पॉक्स का सवाल किया, मीज़ल्स का सवाल किया, अभी भी वार्ड में दानिश हमारे पास कोई दो तीन मीज़ल्स के बच्चे आए हैं। तो मीज़ल्स और चिकन पॉक्स वो वाली बीमारियां हैं जिनको वैसे तो स्प्रिंग में ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन कराची में पेरिनियली रहती हैं, पूरे ट्वेल्व मंथ्स में कहीं ना कहीं कोई ना कोई बच्चा मिल जाता है। सो जो प्रिवेंटेबल वायरसेस हैं वो आपके मीज़ल्स और आपके चिकन पॉक्स हैं, जो आपकी और रोटा वायरस है जो कि बचपन में मिलता है, जो कि डायरिया कॉज करता है। लेकिन जो स्पेसिफिकली विंटर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस वाला वैक्सीन है वो इन्फ्लुएंजा वायरस है। और वो प्लीज़ मेरी आपको एडवाइस ये है कि आपके फैमिलीज़ में ख़ास तौर पे जिनमें एक से ज़्यादा छोटा बच्चा है, स्कूल गोइंग बच्चे हैं जो स्कूलों से इन्फेक्शंस ला के घर वाले बच्चों को इन्फेक्शंस लगाते हैं, इन्फ्लुएंजा वैक्सीन पूरी फैमिली को लगवाएं, ख़ास तौर पे एल्डरली और सबसे छोटे बच्चे। प्रिवेंशन में हैंड वॉशिंग का रोल है, और हैंड वॉशिंग का मतलब ये है, ये वो बच्चे हैं जो घर की हर सरफेस को हाथ लगाते हैं। खांसी करके और नज़ले के साथ आप हवा में जो जरासीम फेंकते हैं, जनरली उनसे एक दूसरे से ज़ुकाम नहीं लगता, सरफेस को टच करने से लगता है कि आपने किसी ने छींक मारी, किसी ने खांसी की और उसी सरफेस पे आपने हाथ लगाया और अपने ऊपर लगाया। सो हैंड वॉशिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसे दानिश कह रहा था, बिफोर मील, आफ्टर डेफिकेशन, और छोटे बच्चों में और टॉडलर्स में पीरियोडिकली आपको उनके हैंड्स वाइप या उनके वॉश करने चाहिए।
अच्छा, इसमें एक और चीज़ जो अहम है वो बड़ी एज़मा रिलेटेड जो डॉक्टर फातिमा ने बात की कि इस मौसम में सबसे ज़्यादा हम देखते हैं कि एज़मा हमारे पास आ रहा होता है, क्लिनिक्स में भी, वार्ड में भी एडमिट होके। सो सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि वो बच्चे अपने इन्हेलर्स को या जो भी उनका एक कंट्रोल मेडिकेशन है उसको छोड़ देते हैं। तो दिस इज़ अ टाइम कि जिस पे वो दोबारा अपने बच्चे को ला के दिखाएं ताकि उसकी जो कंट्रोल मेडिकेशन है उसको ऑप्टिमाइज़ किया जा सके, ताकि वो एडमिशन से बच जाए। क्योंकि हमारे पास सबसे ज़्यादा एडमिशन जो एज़मा के आते हैं वो अक्टूबर टू मार्च के दरमियान आते हैं, तो that's a very critical time. तो आपने उनकी दवाओं को रोकना नहीं है और सेल्फ मेडिकेशन नहीं देनी कि कोई बच्चे को सल्ब्यूटामॉल दे रहा है तो कभी कुछ माइटिका स्टार्ट हो गई, मल्टीलिकास दे दिया। सो दवाओं को हमें स्ट्रक्चरली ठीक करना पड़ता है और बच्चे की जो एज के हिसाब से हमें मेंटेन करना पड़ता है। सो दवाओं के हवाले से भी हमें बड़ा कॉन्शियस होना चाहिए कि, और उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि घर में मौजूद चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं कि ये स्टार्ट कर दो, ये इससे इससे इसको जो है ना वो भाप दे दो कि तो ठीक हो जाएगा। तो वो प्रैक्टिसेस इतनी हेल्पफुल नहीं होती, हमें बच्चे को या तो नेबुलाइज़र या इनहेलर पर रखना पड़ता है।
Thank you Dr Danish and Dr Fatima. Dr Khalil, आपसे एक सवाल है कि अगर आ, किसी बच्चे को हाइपोथायरॉयडिज्म डायग्नोज होता है तो क्या कोई स्पेसिफिक डाइट है जो कि उस बच्चे को देनी चाहिए जो कि उसको हेल्प कर सकती है?
हम्म हम्म। अच्छा देखें, हाइपोथायराइडिज्म जो आपने पूछा है इसका सिलसिला ये है कि अगर पैदाइश के फ़ौरन बाद इसकी तशख़ीस हो जाए फिर तो इसका इलाज भी मौजूद है और रिज़ल्ट्स या आउटकम भी बहुत अच्छे हैं।
अनफॉर्चुनेटली ये होता क्या है कि कई बच्चों में जब इसकी तशख़ीस होती है तो उस वक्त तक इसका असर दिमाग पे हो चुका होता है और उनका लेट ट्रीटमेंट जब स्टार्ट हो तो उससे बेशक वक्ती तौर पे तो फ़ायदा होता है, यानी डिजीज़ प्रोग्रेशन तो रुक जाती है, लेकिन मुकम्मल रिवर्स थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। आग़ा खान हॉस्पिटल में हम न सिर्फ थायराइड बल्कि इसके अलावा भी कोई दस से बारह डिजीज़ हैं जिसकी हम स्क्रीन रूटीन स्क्रीनिंग कहलाती है वो करते हैं। एट टाइम पेरेंट्स ये क्वेश्चन भी करते हैं कि जी ये बिला वजह का टेस्ट कराया जा रहा है, तो उसका जवाब ये होता है कि स्क्रीनिंग टेस्ट का मकसद ही यही होता है कि आप हर बच्चे में ये टेस्ट कराएं, क्योंकि ये इतनी कॉमन चीज़ नहीं है कि जो आपको हर चौथे पाँचवें बच्चे में मिले। इनमें से कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो हो सकता है कि चार से पाँच हज़ार में से एक बच्चे में जिसकी तशख़ीस है, जिसमें से एक मिसाल हमने जो अभी सुनी हाइपोथायराइडिज्म है। इसके अलावा कई रेयर डिजीज़ होती हैं जो हो सकता है दस हज़ार या एक लाख में से एक बच्चे को हो। लेकिन जैसे मैंने कहा कि अगर इनकी अर्ली तशख़ीस डायग्नोसिस हो जाती है, ट्रीटमेंट हो जाता है, तो फिर तो इलाज बहुत अच्छा है। लेकिन अगर तशख़ीस देर से होगी तो फिर शायद इलाज का भी उतना ज़्यादा फ़ायदा ना हो। और जहाँ तक आपने ग़िज़ाइयत की बात की, अगर किसी में वाकई हाइपोथायराइडिज्म है तो उसके लिए आपको दवाइयाँ लेनी होंगी, खाली ग़िज़ा से इलाज नहीं होगा।
डॉक्टर खलील, आपने इस वक्त स्क्रीनिंग की बात की, तो क्या इसके अलावा भी और कोई आ, हमारे पास फैसिलिटीज़ हैं न्यू बॉर्न स्क्रीनिंग के लिए आ, जो कि हम ऑफ़र करते हो और जिससे बच्चों के अंदर हम डिजीज़ को प्रिवेंट कर सकें?
हम्म। जैसे मैंने कहा ना कि हाइपोथायराइडिज्म यानी थायराइड के अलावा भी तकरीबन आठ से दस डिजीज़ हैं जिसका हम पूरा पैनल है उसकी तशख़ीस करते हैं इस स्क्रीनिंग के ज़रिए। अच्छा, इसके अलावा हम जो स्क्रीन और ऑफ़र करते हैं वो हियरिंग यानी सुनने से मुतालिक है, देखने की यानी विजुअल स्क्रीनिंग है, ये सब भी हम करवा सकते हैं। क्योंकि न्यू बॉर्न जो है ना तो उसने कुछ बोलना है और ना ही कुछ उसने ख़ुद से बताना है, हमें ही उसको डायग्नोस करना है। तो हियरिंग एंड विजुअल स्क्रीनिंग भी करवाई जाती है।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर खलील। डॉक्टर फातिमा, आपसे एक सवाल है कि अक्सर बच्चों को फेस पर वाइट स्पॉट्स हो जाते हैं, जो लोग जिसकी एक कॉमन कंसेप्शन ये है कि ये कैल्शियम की कमी से है या बैक्टीरियल है या फंगल है, तो उस पर आप अपनी राय का कुछ इजहार करेंगी?
सो सो हम लोग हम लोग उस वाइट पैच को जनरली हाइपो पिगमेंटेशन कहते हैं, यानी कि ये वो जगह है जो कि थोड़ी सी uh, मैं इन्फेक्शस डिजीज़ से हूँ, हम सब के अपने बायसेस हैं। जब मैं वाइट स्पॉट देखती हूँ तो मैं पिटायरियसिस एल्बा या थोड़ी सी फंगल इन्फेक्शन की तरफ चली जाती हूँ। न्यू बॉर्न्स में जो वाइट स्पॉट्स खड़े हुए वाइट स्पॉट्स मिलते हैं उसको मीलिया कहते हैं, और वो आपके ब्लॉक्ड स्वेट डक्ट्स होते हैं जिनके लिए कुछ भी नहीं करना होता। छोटे बच्चों में जब आपको हाइपोपिगमेंटेशन मिलती है, जनरली फर्स्ट हमारा स्टेप होता है माँ बाप को रीअश्योर करो, उनको बोलो कुछ भी नहीं करना, हम इसको ऑब्जर्व करेंगे ओवर टाइम। अगर वो वक्त के साथ बढ़ता जाता है तो फिर हम सॉर्ट ऑफ फंगल इन्फेक्शंस को डिफरेंशियल के अंदर ले आते हैं। कैल्शियम के वाइट स्पॉट्स पुराने ज़माने में जब बच्चों के नेल्स के ऊपर वाइट स्पॉट्स होते थे, इसको एक इसको एक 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 मैनिफेस्टेशन ऑफ कैल्शियम डेफिशिएंसी के तौर पे लिया जाता था, लेकिन ये एक पैथोग्नोमोनिक, ये एक जिसे कहते हैं ना कि हार्ड Hard sign of calcium deficiency नहीं है, ये वो ओल्ड वाइफ्स टेल की तरह है कि आपको वाइट स्पॉट निकला है तो ये कैल्शियम डेफिशिएंसी की वजह से निकला है। लेकिन कैल्शियम डेफिशिएंसी और विटामिन डी डेफिशिएंसी पाकिस्तान में आयरन डेफिशिएंसी की तरह प्रेवलेंट हैं, क्योंकि हमारा अनाज जो है, अनाज बेस्ड हमारा खुराक है। हम रोटी, चावल, दलिया, ये वाली चीज़ों के साथ हम खाना खाते हैं और हमारा अनाज ऑगमेंटेड विटामिन डी और विटामिन ए के साथ नहीं है। तो हमारी पॉपुलेशन में आयरन और विटामिन डी जनरली कम ही होती है और जनरली हम वेल चिल्ड्रन को भी जैसे कहते हैं R D A recommended daily allowance calcium और विटामिन डी की उनको रखते हैं उस पर चाहे जो भी हो। ठीक है, तो वाइट स्पॉट्स के बारे में मैं आपको कह रही हूँ, वाइट स्पॉट्स जनरली बिनाइन होते हैं, उनके लिए कुछ भी नहीं करना होता। अगर वो ओवर टाइम साइज में बढ़ रहे हैं तो आपको किसी भी जनरल पीडियाट्रिशियन या डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखा के फंगल इन्फेक्शन को रूल आउट करना चाहिए।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर फातिमा। डॉक्टर दानिश, आपसे एक सवाल है। एक मदर ने हमसे सवाल पूछा है कि अगर मैं बच्चे को मिडल ऑफ द नाइट अगर मैं बॉटल फीड करवाती हूँ तो क्या ये ईयर इन्फेक्शन की वजह बन सकती है?
I think bottle feeding itself एक बहुत ज़्यादा एक ख़तरनाक हम कह सकते हैं कि एक प्रैक्टिसेस जो हमारे यहाँ मौजूद हैं। बॉटल फीडिंग इटसेल्फ बच्चे का बहुत ना सिर्फ कान का इन्फेक्शन बल्कि कई बीमारियों की जड़ हो सकती है। लाइक फॉर एग्जांपल इन बच्चों में स्पेशली वो बच्चे जो कि टॉडलर एज तक भी फीड ले रहे हैं, फीडर पी रहे हैं, उनके अंदर वो थ्रोट इन्फेक्शन, एबनॉर्मल उनके जो दांत होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, उनके अंदर मौजूद जो इन्फेक्शन हैं स्पेशली पेट की बीमारियाँ, कब्ज़ के मसले, उल्टी के मसले और कभी कभार उनको मोशन भी लग जाते हैं, क्योंकि बॉटल इटसेल्फ को साफ़ करना और उसके बाकी चीज़ों को बेहतर करना वो एक चैलेंज होता है मदर्स के लिए भी। So itself bottle feeding is not good. कुछ बच्चों में ये देखा गया कि बॉटल फीडिंग से ये होता है कि क्योंकि छोटी उम्र के बच्चों में थ्रोट के अंदर से एक पीछे नाली जाती है जो कान के पीछे मौजूद होती है, वो काफ़ी स्ट्रेट होती है, तो उसकी वजह से दूध का कुछ हिस्सा बॉटल फीडिंग के दौरान कान को अंदर से इन्फेक्ट कर सकता है, जिसे हम मिडल ईयर इन्फेक्शन कहते हैं या सिक्रेटरी ओटाइटिस मीडिया कहते हैं। बट वो इतना कोई कॉमन चीज़ नहीं है, बट हो सकता है। तो आइडियली स्पीकिंग जो बॉटल फीडिंग की जो प्रैक्टिसेस हैं, जो बच्चा लेट के दूध पीता है स्पेशली और बैठ के नहीं पीता, उसमें ये बहुत चांसेस हैं कि कान इन्फेक्ट भी हो जाएं, गला भी ख़राब हो, उनके टॉन्सिल्स का साइज़ भी इंक्रीज़ हो, उनके एडिनॉइड्स भी बढ़ जाएँ। ये वो ग्लैंड्स हैं जो कि नाक और हलक में मौजूद होते हैं। तो आइडियली ऐसे बच्चों को हमें दूध छुड़वाना चाहिए और उनको कब फीडिंग पे लाना चाहिए। और जैसे डॉक्टर फातिमा ने बताया कि दूध अब एसेंशियल फूड नहीं रहा आफ्टर वन ईयर, तो उसके लिए असल जो खाना है वो जो आप खा रहे हैं सॉलिड फूड उस पर लेकर आएँ। Thank you.
Thank you doctor Danish. Doctor Fatima, एक मदर ने हमसे सवाल किया है कि अक्यूट डायरिया, डायरिया इज़ बहुत कॉमन है हमारे पास एक कंप्लेंट जिससे हमारे पास हॉस्पिटल में बच्चे एडमिट होते हैं, इसके लिए बेस्ट प्रिवेंशन क्या है और अगर बहुत सिवियर डिहाइड्रेशन हो जाए तो उस वक्त कौन सा फ्लूइड है जो कि सबसे बेस्ट हेल्प करता है?
सो इवन दो ये फेसबुक प्रोग्राम सारी पाकिस्तान की माओं को रीच कर रहा है, लेकिन फिर भी अगर मैं सिर्फ कराची की एग्जांपल आपको दूं, कराची एक मेट्रोपोलिस शहर है जिसका पानी का Supply at any given time in the best of neighbourhoods हमेशा पुअर रहेगी, ठीक है। आपको नहीं पता आपका टैंकर कहाँ से पानी लेकर आ रहा है। बच्चों को नहलाने के दौरान में बच्चे टब से और अपनी बाल्टी से भी खूब पानी पी सकते हैं, शावर के दौरान भी पानी पी सकते हैं। तो इवन अगर आप पानी उबाल के उसको ड्रिंकिंग वाटर दे रहे हैं, उसकी exposure to contaminated water and contaminated food, ठीक है ना, बहुत हाई है। सो अक्यूट डायरिया बच्चे के अंदर अगर हम ये अस्यूम करें कि वो किसी ना किसी इन्फेक्शन की वजह से है, प्रिवेंशन सबसे पहले साफ़ खाना और साफ़ पानी है। और ये बच्चों में हमेशा चैलेंज रहेगा, ख़ासतौर पे उन बच्चों में, टॉडलर्स में, जो कि हर सरफेस को चाट भी रहे हैं, चीज़ें मुंह में भी डाल रहे हैं, जूते मुंह में भी डाल रहे हैं, मिट्टी भी खा रहे हैं, ठीक है। सो इसलिए the prevention is safe food and safe water, number one. दूसरा, कुछ वैक्सीन्स हैं, मसलन रोटा वायरस की एक वैक्सीन है जो कि एक वायरस है जो कि खाने से आपको मिल सकता है। टाइफॉइड की एक वैक्सीन है जो कि एक डायरियल इन्फेक्शन के तौर पे प्रेजेंट कर सकता है। इसके अलावा इंटेरिक इन्फेक्शंस, पेट की इन्फेक्शंस के लिए रोटा और टाइफॉइड के अलावा कोई ख़ास वैक्सीन है नहीं, ठीक है। सो हाथ धोना, सेफ बाथरूम विजिट्स, यानी कि खाना खाने से पहले हाथ धोना और पखाना हैंडल करने के बाद, डायपर चेंज करने के बाद माँ का भी हाथ बार बार धोना, ये वो चीज़ें जो कि इंपॉर्टेंट है। फूड हैंडलर को खा के हाथ साफ होने चाहिए, खाना जिसको खिला रहे हैं और वो अपने हाथ से खा रहा है उसके हाथ साफ होने चाहिए। दो वैक्सीन्स जो अवेलेबल हैं वो लगनी चाहिए। और आप जिस जहाँ पर भी रहते हैं आपने साफ़ खाना और साफ़ पानी के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी आपको।
Very true, prevention is most important. Doctor Danish, आपसे एक सवाल करूँगी क्योंकि रेस्पिरेटरी केयर आपकी एक्सपर्टी है। सिस्टिक फाइब्रोसिस और एज़मा के रिगार्ड से गाइडलाइंस के हवाले से अगर आप हमें कुछ एजुकेट करें uh, वो बहुत हेल्पफुल रहेगा।
अच्छा, सो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट कि हम सब चीज़ों को कम बात कर सकें। सिस्टिक फाइब्रोसिस, एज़मा, तो एज़मा तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। एज़मा एक तरह से सांस की नालियों की एलर्जी हम कह सकते हैं, जिसमें बच्चे की सांस नालियाँ दब जाती है, बंद हो जाती हैं, जिसको हम किसी भी इन्हेलर या नेबुलाइजर से खोल के और लॉन्ग टर्म केयर भी देते हैं ताकि वो सूजन जो सांस की नाली में मौजूद है उसको हम ख़त्म कर सकें। सो एज़मा एक सॉर्ट ऑफ अ बीमारी जो कि किसी इन्फेक्शन से ट्रिगर हो सकती है, बट वो इटसेल्फ इन्फेक्शन नहीं है। सिस्टिक फाइब्रोसिस एक बिल्कुल डिफरेंट बीमारी है जो कि जेनेटिक बीमारी है और वो बिल्कुल एक डिफरेंट तरीके से प्रेजेंट होती है। उसमें हिस्ट्री में हमें ऐसा लगता है कि बच्चा शुरू से बीमार रहता है, रेस्पिरेटरी वाइज, यानी कि सांस की नालियों में बलगम ठहर जाता है, गाढ़ा हो जाता है, निकाल नहीं पाता, और ऐसे बच्चों में वज़न नहीं बढ़ता और उनके अंदर मोशंस भी रहते हैं जो कि हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ऑयली मोशंस हो जाते हैं। तो ये बिल्कुल डिफरेंट एक बीमारियों के अपने नाम लिए हैं। तो हम अगर वन बाय वन देखें तो एज़मा के लिए इस मौसम को अगर हम मद्देनज़र रखें तो इन बच्चों को कंट्रोल मेडिकेशंस पे रखना और उनकी अच्छी सी उनको प्रिकॉशनरी बताना कि किन चीज़ों से बचना है, स्पेशली वेदर चेंज में डस्ट माइट एलर्जीज कॉमन है, इसके साथ साथ बच्चे का एक्सपोजर टू स्मोक है, पेट्स से एक्सपोजर्स हैं या नॉन एलर्जेंस खाने में मौजूद हैं, तो उनसे बचना बहुत ज़रूरी है ताकि वो बच्चा बार बार बीमार ना हो और वो अस्पताल के चक्कर ना लगा सकें। जबकि सिस्टिक फाइब्रोसिस अगर देखें तो वो एक वो बीमारी है जो ज़िंदगी भर उसके साथ है। उस जब विंटर सीज़न आएगा तो वो बीमारी काफ़ी गुना बढ़ सकती है अगर अच्छा ख्याल रखा जाए। और उसमें जो मेन स्टे है यानी कि जो उसकी असल ट्रीटमेंट है वो फिजियोथेरेपी है। बच्चे के अंदर जो मौजूद गाढ़ा बलगम है उसको निकालना बहुत ज़रूरी है। वक्ती एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत पड़ती है, मगर अगर बच्चा बच्चे का बलगम नहीं निकल रहा और बल, बलगम अंदर मौजूद है तो बार बार लंग को ख़राब करेगा और अल्टीमेटली लंग डैमेज हो सकता है। और दूसरी उन बच्चों की जो असल चीज़ होती है वो उनके पेट में हाजमे का प्रॉब्लम आ रहा है कि वो हज़म नहीं कर पाते, तो इन बच्चों को हमें एक्स्ट्रा क्रियॉन्स यानी कि वो दवा जो कि पेंक्रियाटिक हम सप्लीमेंट्स देते हैं ताकि वो हज़म कर सके खाने को, तो उसकी भी अशद ज़रूरत होती है, वो ज़िंदगी भर उनको लेना पड़ता है। तो सिस्टिक फाइब्रोसिस में रेस्पिरेटरी केयर इस मौसम में बहुत ज़्यादा अहम है कि बलगम और ज़्यादा ज़्यादा गाढ़ा हो सकता है तो उसको पतला किया जाए, फिजियोथेरेपी की जाए और एंटीबायोटिक का सही इस्तेमाल, जिसके लिए ज़रूरी है कि बच्चे के कुछ मुआयने हो जाएं और साथ में बलगम का टेस्ट हो जाए ताकि मालूम पड़े कि कौन सा जरासीम है और कितना सख्त है, ताकि एंटीबायोटिक को उसी हिसाब से हम एडजस्ट कर सकें।
Thank you Dr Danish. Dr Khalil, आप अगर हमें गाइड करें, एक सवाल हमारे पास ये है कि अगर एक न्यूबॉर्न है जो अदरवाइज़ हेल्दी है बट उसे फिजिशियन ने प्रिस्क्राइब किया है अबाउट आयरन ड्रॉप्स, तो क्या उसके बावजूद भी हमें आयरन ड्रॉप्स लेने की ज़रूरत होती है?
मैं सॉरी सही समझा नहीं कि एक बार अगर किसी ने उसको आयरन ड्रॉप्स दे दिए हैं, सो डिपेंड करता है कि जैसे मैंने कहा ना कि अगर मदर फीड पे है तो उसको तो एज अ रूटीन हम ऐड करवा देते हैं तकरीबन तीन से चार हफ्ते के बाद। और अगर स्टिल देखने से लगता है कि जनाब इन आयरन ड्रॉप्स को देने के बावजूद भी बच्चा खून की कमी या एनीमिया का शिकार लग रहा है, तो I think blood test करके देखना चाहिए कि उसका कोई फ़ायदा हो रहा है या नहीं। और अगर बिलफर्ज आयरन ड्रॉप्स देने के बावजूद खून की कमी ज़्यादा है तो जैसे मैंने शुरू में एक बात कही थी कि फिर हमें वजह जानने की कोशिश करनी चाहिए, कहीं कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जिसके लिए ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत हो।
बिल्कुल। Thank you Dr Khalil. Dr Fatima, आजकल हम बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं बच्चों की इमोशनल वेलबींग के लिए भी, तो प्ले थेरेपी का रोल बहुत इमर्ज हो रहा है और बच्चों को एजुकेट करना थ्रू प्ले थेरेपी, उस हवाले से आपके क्या व्यूज़ हैं?
मैं नौरीन शायद बेहतरीन बंदा नहीं हूँ प्ले थेरेपी के बारे में बात करने के लिए, लेकिन बाय ऑल मीन्स।
टॉडलर वाली जो एज है वो वो वाली एज होती है जब बच्चा घर में अपनी उसकी उसकी जिस्मानी सलाहियत बेहतरीन हो गई होती है, वो छलांग मार सकता है, चल सकता है, बात कर सकता है, उसकी स्पीच डेवलपमेंट शुरू हो गई होती है, वो घर के बाकी बच्चों के साथ इंटरेक्ट कर रहा होता है, एडल्ट्स के साथ इंटरेक्ट कर रहा होता है, लेकिन वो घर का चहीता होता है, ठीक है। इस दौरान में आपकी इमोशनल रिक्वायरमेंट ये होती है, बच्चा अपनी अपनी ऑटोनॉमी के लिए लड़ता है, तो ये वो टाइम होता है जब बच्चा मिसबिहेव करता है, टेम्पर टैंट्रम्स थ्रो करता है और लिमिट्स एडल्ट्स की थोड़ी सी टेस्ट करता है। फिर एक आपका स्कूल की फेज़ आती है और स्कूल की फेज़ में बच्चा जब स्कूल में जाता है, स्कूल में वो चहीता नहीं होता। हो सकता है कि वो अपनी टीचर का चहीता हो, लेकिन हर बच्चा टीचर का चहीता नहीं होता और उसको एक ग्रुप का हिस्सा बनना सीखना पड़ता है। वो उस ग्रुप के अंदर एक ज़रा थोड़ा सा क्वाइट और पैसिव मेंबर भी हो सकता है और वो इतना इतना सेलिब्रेटेड नहीं होता जितना वहाँ पर होता है। तो इमोशनल नीड्स बच्चे की, बच्चे के नेचर के हिसाब से बहुत इंडिविजुअल होती हैं। जनरली बस मैं ये बात कर सकती हूँ कि जब आप घर के अंदर होते हैं, टॉडलर का जब टैंट्रम हो रहा होता है, टॉडलर के टैंट्रम में माँ बाप को बस काम रहना चाहिए, कंपोजर जैसे कहते हैं। और कंपोजर में ये है कि आप बच्चे को अपने गुस्से का लेने दें, लेकिन बच्चे को आप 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 ये वाली ट्रेनिंग ना दें कि जब वो बहुत शोर मचाए तो उस वक्त उसको बेइंतहा अटेंशन मिलेगी। आप साइड पे खड़े रहें, बच्चे को सपोर्ट करें उसके उसके आ, उसके टैंट्रम के दौरान में, लेकिन उसको बेइंतहा सेलिब्रेट ना करें कि तुम बहुत अमेजिंग काम कर रहे हो। टॉडलर को समझ नहीं आती ना की, इसलिए टॉडलर को बार बार ना कह के, टॉडलर को मार के, टॉडलर को थ्रेटन और ऊंची आवाज़ में गाली गलोच करने से टॉडलर पे कोई असर नहीं होता और माँ एग्जॉस्ट हो जाती है, केयर टेकर एग्जॉस्ट हो जाता है और उसमें एक गुस्सा अपने बच्चे के अगेंस्ट आ जाता है, हालांकि ये एक नॉर्मल और नेचुरल बिहेवियर है। तो emotional emotional management of a toddler's tantrum is calming down, stepping back and साथ में letting him have his outburst. और जब वो बच्चा खुद आपके पास कंसोल होने के लिए आता है, आप उसको उस वक्त कंसोल कर दें, लेकिन बाय ऑल मीन्स बहुत वावेला ना मचाएं कि तुमने क्या किया, क्योंकि उसको ये बात समझ नहीं आती। गैजेट्स का इस्तेमाल और बच्चे को अपीज़ करने के लिए, क्योंकि माँ बिज़ी है, बाप बिज़ी है, बच्चा खाना नहीं खाता और आपने उसके हाथ में एक आईपैड घुमा दिया है या आपने उसके हाथ में माँ बाप का फ़ोन दे दिया है। जनरली हम सब, अब बहुत ज़्यादा स्टडीज़ आने लग गई हैं जो कि बता रही हैं कि इसका आगे चल के बच्चों की एडीएचडी और उनकी उनकी स्ट्रेस रिएक्शंस के साथ ताल्लुक है। जनरली हमारा अक्रॉस द बोर्ड पीडियाट्रिशियंस ये कहते हैं कि छोटी स्क्रीन आपने बच्चे के हाथ में नहीं देनी और ख़ास तौर पे टॉडलर के हाथ में नहीं देनी। बड़ी स्क्रीन अगर घर की दीवार पे लगी हुई है, क्योंकि बच्चा बहुत जल्दी उससे डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, टीवी आपका दीवार पे लगा हुआ है, दैट्स फाइन, लेकिन आपने हाथ में छोटी स्क्रीन नहीं देनी जिसको वो बिल्कुल देखता रहे और स्टिम्युलेट होता रहे। स्कूल गोइंग बच्चों के बारे में हम ये कहते हैं कि आपने gadget more than one hour a day on a school day नहीं देना, ठीक है, क्योंकि उससे भी उसकी स्लीप पैटर्न, उसकी उसकी concentration while is doing homework का अफेक्ट है।
इमोशनल नीड्स एक टॉडलर की मुख्तलिफ हैं, एक स्कूल गोइंग बच्चे की मुख्तलिफ हैं। स्कूल गोइंग बच्चा बिकॉज नया नया अब एक टीम का हिस्सा बना है, उसकी, उसका स्टैचर सडनली घर के नंबर वन से स्कूल के मिडल टीयर या बॉटम टीयर के ऊपर पहुंचा है, इसलिए आपने उस बच्चे को थोड़ा सा इमोशनली सपोर्ट करना होता है, क्योंकि वो स्कूल से वापस आता है, उसको पता होना चाहिए घर एक वो जगह है जहाँ पर मैं नंबर वन हूँ। तो आपने इमोशनल सिक्योरिटी पैदा करने के लिए कोशिश ये करनी है कि आप बच्चे के साथ इवन टोन में रहें, कभी बेइंतहा लाड और बेइंतहा बदतमीज़ी से बच्चे को डांटने के बीच में रहें। तो वो मियाना रवी ही टॉडलर आपको आजमाता है और मियाना रवी टॉडलर के साथ करना बड़ा मुश्किल होता है और यही आपका टेस्ट है कि आपने बच्चे के साथ इवन कील एटीट्यूड शो करना है उसकी अच्छे वक्त में और उसके बुरे वक्त में, ताकि उसको पता हो कि एक इमोशनली मेच्योर एडल्ट मेरे साथ है, मैं बदतमीज़ी करूँ कोई बात नहीं है, मुझे एक्सेप्ट कर लेगा, मैं अच्छा काम करूँ ये मुझे बेइंतहा सेलिब्रेट करेगा। अम, ये सिर्फ कॉमन सेंस के साथ आपने चलना है। जो स्पेसिफिक बिहेवियरल प्रॉब्लम्स वाले बच्चे होते हैं, वो बच्चे जिनको माँ बाप की कॉमन सेंस से ज़्यादा इनपुट चाहिए, उनके लिए अब डिपार्टमेंट ऑफ Paediatrics में डेवलपमेंटल न्यूरोलॉजिस्ट्स भी हैं और हमारी साइको साइको साइकोलॉजिस्ट्स भी हैं। तो हमारे पास अब ये सर्विस है कि हम आपको एटलीस्ट रीअश्योर कर सकते हैं ये वो बच्चा है जो एक नॉर्मल टॉडलर है, एक नॉर्मल चाइल्ड है with normal spectrum of normality in in behaviour, या ये वो बच्चा है जिसको थोड़ी सी एक्स्ट्रा इनपुट की ज़रूरत है एक पीडियाट्रिशियन की या एक न्यूरोलॉजिस्ट की।
बिल्कुल सही Dr Fatima, और जैसे आपने हाईलाइट किया इस वक्त हमारे पास डिपार्टमेंट ऑफ Paediatrics में ऑलमोस्ट ऑल स्पेशलिटी, जिसके अंदर हम नेफ्रोलॉजी की भी बात करते हैं, हर स्पेशलिटी जो कि एक uh, बच्चे को जिसकी रिक्वायरमेंट हो सकती है, दोज आर अवेलेबल, चाहे वो न्यूबॉर्न केयर हो, इन्फेक्शियस डिजीज़ हो, मेडिसिन हो, कार्डियोलॉजी हो, so all services are available within one roof. I would ask a question from Dr Danish. एक सवाल uh, एक मदर पूछ रही है कि अगर uh, बच्चों को किडनी में स्टोन्स हो जाए तो उसके लिए क्या ट्रीटमेंट uh, होता है?
ओके, सो किडनी के स्टोन्स की बहुत सारी वजूहात हैं। एक तो कुछ बच्चों में जिनियाती तौर पर जेनेटिक डिजीज़ होती है जिससे उनके स्टोन्स बनते हैं। कुछ बच्चों में ऐसा होता है कि उनके पीने का पानी या उनके खून के अंदर मौजूद कुछ नमकियात के आगे पीछे होने से वो स्टोन्स बन सकते हैं, जिसमें कैल्शियम और यूरिक यूरिक एसिड है या कुछ लेवल्स होते हैं कुछ हार्मोन्स के, उसके आगे पीछे होने से। सो इन तमाम सूरत हाल में स्टोन्स बनने का अमल, उसकी जो प्रीवियस जो उसकी बीमारी है उसको भी हम देखेंगे और स्टोन को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं या निकाल सकते हैं उसको भी हमें देखना चाहिए। तो हमारे पास मौजूद पीडियाट्रिक यूरोलॉजिस्ट भी मौजूद हैं और पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजी में भी डॉक्टर्स मौजूद हैं जो उस पर आप काम कर सकते हैं, जिसमें कुछ टेस्ट करवाए जाएंगे ताकि स्टोन्स बनने का अमल उसको हम देखेंगे क्यों हुआ और अगर है स्टोन्स तो हम कैसे उसको रिमूव कर सकते हैं।
सो, ऐसी सूरत में किसी भी डॉक्टर का जो आम डॉक्टर्स हैं जो कि कुछ दवाइयाँ लिख के देते हैं कि इससे आपका स्टोन निकल जाएगा या हकीमों के नुस्खे होते हैं जिस पे कहते हैं कि निकल जाते हैं तो ऐसा कुछ अमल ना करें डॉक्टर को दिखाएं ताकि प्रॉपर इसको हम देख सकें कि स्टोन की लोकेशन क्या है किडनी के किस हिस्से में और उसका इलाज किया जा सके।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर दानिश। और चूँकि अब हमारा सेशन इख्तिताम की तरफ है, मैं गुजारिश करूँगी हमारे तीनों पैनलिस्ट से कि वो अगर एक लास्ट राउंड अपना एक बहुत अच्छा सा मैसेज हमारे ऑडियंस को दे सके, वो एक मैसेज जो कि माँ बाप को बहुत काम आ सके उनके बच्चों की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के हवाले से। So we'll start Doctor Danish.
Okay so हमने जो सम अप कर सकते हैं तमाम बातों को बिल्कुल इस हिसाब से कि हर एज में बच्चे की जो हाइजीन प्रैक्टिसेस हैं वो मैटर करती हैं। तो prevention is better than cure. So हर चीज़ की प्रिवेंशन अवेलेबल है। मेडिसिन से अच्छा है कि बच्चे को उस बीमारी को होने से बचाने के लिए बच्चे की वैक्सीन का भी ख्याल रखा जाए, बच्चे की ओवरऑल हाइजीन में हैंड वॉशिंग है, बच्चे की डाइट है, ये सब चीज़ें मैटर करती हैं। तो दवाओं से बचें और ज़्यादातर कोशिश की जाए कि बच्चे की प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज़ को अपनाया जाए। Thank you.
Uh, मेरी तरफ से I think दानिश ने मेरी वैक्सीन वाला पॉइंट कह दिया है कि मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हुकूमत आपको ऑलमोस्ट आठ से दस बीमारियों से, इन्फेक्शन से अवॉइड करने के लिए आपको वैक्सीन देती है बच्चों को, जो कि ज़ीरो से पंद्रह साल पंद्रह महीने की उम्र तक होते हैं। तो कोशिश करें कि जो सहूलत आपको हुकूमत से मिल रही है उसका पूरा फ़ायदा उठाएं और अवॉइडेबल इन्फेक्शंस को अपने बच्चों में अवॉइड करें। हमें एक अल्लाह तवक्कल है और हमेशा गलत वक्त पे हम अल्लाह तवक्कल इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, मुझे मीज़ल्स हुई थी बचपन में, मुझे कुछ नहीं हुआ। ठीक है, एम आपका ये है कि आपने, ठीक है आपको मीज़ल्स हुई, आप ठीक हो गए हैं, लेकिन आपने सिवियर फॉर्म ऑफ इलनेस से अपने बच्चे को बचाना है। वैक्सीन देने से ज़रूरी नहीं है कि आपका बच्चा मीज़ल से सौ फीसद बच जाएगा, लेकिन वो डेफिनेटली अस्पताल पहुंचने वाली, वेंटिलेटर पे पहुंचने वाली मीज़ल से ज़रूर आपके बच्चे को बचा लेगा। इसलिए अवॉइडेबल इन्फेक्शंस को वैक्सीन्स वक्त पे लगवा के अवॉइड करें।
Doctor Khalil.
Thank you. I think मैं जो भी अभी मेरे कोलीग्स ने कहा है, डॉक्टर दानिश और डॉक्टर फातिमा ने, उसमें ऐड ऑन ये करना चाहूँगा कि uh, जब भी कोई आपको मशवरा करना है किसी ऐसे डॉक्टर से करें जो कि उस फील्ड में कुछ महारत रखता हो। अनफॉर्चुनेटली आजकल हम देखते हैं गली मोहल्ले में भी क्लिनिक्स भी हैं, हॉस्पिटल्स भी हैं, लेकिन जिस तरह की वहाँ पे प्रैक्टिसेस हैं उसमें मैं समझता हूँ कि दोनों तरफ का कसूर है। खाली डॉक्टर या हॉस्पिटल को कुछ कहना मुनासिब नहीं है, बल्कि इसमें पेरेंट्स का भी उतना ही कसूर है, क्योंकि एवरी वन वांट्स कि जनाब हम आज जाएं और कल हमारी जो भी मसला है वो हल हो चुका हो, और उसकी वजह से कई दफ़ा ना चाहते हुए भी कोई डॉक्टर्स या हॉस्पिटल्स में उनको एंटीबायोटिक्स लगती हैं, और हमें एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल में बहुत एहतियात से काम लेना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से हम आजकल देख रहे हैं कि एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेजिस्टेंस डेवलप हो रही है, तो खुदा ना खास्ता अगर हम इसी तरह इसका यूज़ की जगह मैं वर्ड यूज़ करूँगा अब्यूज़ करते रहेंगे तो आने वाले वक्तों में इन्फेक्शन से बचने के लिए हमारे पास कोई रास्ता नहीं रहेगा। Thank you.
Thank you doctor Khalil. और आखिरी में मैं चाहूँगी कि हमारी चाइल्ड कनेक्ट की सर्विसेज है जो कि फ्री ऑफ चार्ज सर्विस है, जो कि आग़ा खान हॉस्पिटल का पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट इस सर्विस को ऑफ़र भी करते हैं और लीड भी करते हैं। अगर किसी पेरेंट को अपने बच्चे के हवाले से किसी भी किस्म का सवाल हो, ये उन बच्चों के लिए भी है जो हमारे पास हॉस्पिटल में एडमिट है और वो घर जा चुके हैं और उनको कोई सवाल है, या कोई भी पेरेंट जिनको अपने बच्चे के हवाले से किसी भी किस्म की गाइडेंस चाहिए तो वो हमारे हॉस्पिटल के यूनिवर्सल नंबर 111-911-911 पे कॉल कर कर ये कह सकते हैं कि चाइल्ड कनेक्ट सर्विसेज में हमें कनेक्ट करा दे। वहाँ पर हमारे माहिर डॉक्टर्स अवेलेबल हैं जो कर आपको गाइडेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। सो एट दी एंड मैं शुक्रिया करना चाहूँगी हमारे पैनलिस्ट का और सब ऑडियंस का भी जिन्होंने बहुत टाइम देकर और बहुत अच्छे सवालात हमसे पूछे और हम हमें अपना टाइम दिया। बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Thank you very much.